Hello guys, plus one के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। बस मेरे को इसी तरीके से मेरे Support में रहिए, मेरे वीडियोस को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मेरे वीडियोस को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो, और प्लीज़ कमेंट में लिखिए कि आपको वीडियो कैसा लगा, तो मुझे भी अंदाज़ा आ जाएगा। अभी एक खुशी की बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि मुझे काफ़ी लोगों के कमेंट आ रहे थे, सर कोई Electronics के रिलेटेड कोई कोर्स चालू कीजिए। तो आप सभी ने मेरे वीडियोस तो देखे ही है, I hope मेरे वीडियोस आपको पसंद भी आ रहे हैं। तो इसी वजह से मैंने एक एडवांस Electronics करके एक कोर्स हम लोग ने चालू किया है। ये इसमें लेवल वन हम लोग ने चालू किया है फ़िलहाल। ये लेवल वन जो है काफ़ी बढ़िया तरीके से हम लोग ने डिज़ाइन किया है, जिसमें आपको hand to hand practical knowledge मिलेगा। अभी कैसे होता है मैं आपको बता दूं खाली। इस इसकी जो बैच है वो सोलह जनवरी से चालू होने वाली है। हमारा जो ब्रांच है वो एक ही है मुंबई में, कल्याण के अंदर। ये मेरा मोबाइल नंबर है, आपको अगर अधिक जानकारी लिए खाली मुझे आपको कॉल करना है, मैं आपको पूरी जानकारी इसकी दे दूंगा। याद रखिए कि हमारा जो बैच स्टार्ट हो रहा है वो सोलह जनवरी दो हज़ार सत्रह से चालू हो रहा है। बैच जो रहेगा डेली का दो घंटे का बैच टाइमिंग रहेगा। ड्यूरेशन जो रहेगा एक महीने का उसका ड्यूरेशन रहेगा, यानी पूरा जो कोर्स रहेगा वो एक महीने तक का रहेगा। इसकी कोर्स फीस भी बहुत ही लो रहेगी, पाँच से छः हज़ार रुपया मिनिमम रहेगी, छः हज़ार मैक्स टू मैक्स, उससे ज़्यादा नहीं रखूँगा मैं फ़ीस। और एडमिशन जो है ऑनलाइन चालू होने वाला है, जो कि पच्चीस दिसंबर से स्टार्ट होगा। अभी आपको ऑनलाइन बता दूं कि आपको फॉर्म कैसे भरना है, या आपको एडमिशन में इंटरेस्ट है तो किस तरह से आपको फॉर्म भर के भेजना है। तो खाली गूगल क्रोम आपका चालू कीजिए। देखिए मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ। यहाँ पे लिखिए plus point India dot in, ये देखिए plus point India dot in लिखना है, एंटर दबाना है। ये हमारी वेबसाइट है, ये खुल जाएगी। यहाँ पे स्टूडेंट जोन है, यहाँ पे ऑनलाइन एडमिशन का एक प्रोसेस है, इस पर क्लिक कीजिए। ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपका नाम, जेंडर, मेल फीमेल, आपका एज डाल दीजिए, आपका कॉन्टैक्ट नंबर डालिए, ईमेल आईडी डालिए, ऑक्यूपेशन लिखिए, कौन सा कोर्स में आपको इंटरेस्ट है, क्योंकि बहुत बहुत सारे कोर्स हैं। यहाँ पे अभी तक ये चालू है वेबसाइट का, तो इस तरह से इसमें टैग लाइन आ जाएगा, इस तरह से इसमें कर्सर आएगा जिसमें बहुत सारे कोर्स नाम लिखे रहेगा। इसमें आपको Electronics को सिलेक्ट करना है क्योंकि अभी Electronics का एडमिशन चालू हो रहा है। वैसे ही आपका रहने का कहाँ पर है उसका पूरा डिटेल एड्रेस डालिए, और आपको किस चीज़ के लिए और अदर कोई क्वेरीज़ है, आपको कुछ भी दिक्कत है या आपको कुछ पूछना है तो आप यहाँ पे पूछ सकते हो। और ये सबमिट बटन दबा दीजिए तो मुझे मेल मिल जाएगा आपका। तो ये मेल मिलने के बाद मैं आपको तुरंत एक या दो दिन में आपको कॉल करूँगा, आपकी सीट कंफर्म करवाऊँगा। अगर आपको ये कोर्स करना है तो उसके इसी ये प्रोसेस को आपको फॉलो करना ज़रूरी रहेगा, क्योंकि ये पूरा प्रोसेस ऑनलाइन फॉर्म पे ऊपर डिपेंड रहेगा। ओके, तो ये था छोटा सा इंट्रोडक्शन, मैं कैसे आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। याद रखिए कि ये जो कोर्स है इसमें बहुत सारे कंटेंट है, ये सब कंटेंट है जो मैं ये कोर्स के दरमियान कवर अप करना है। टोटल बयालीस कंटेंट है जो इस कोर्स में हम लोग कवर अप करने वाले हैं। ये कोर्स के दरमियान मैं आपको जो हम लोग ने टोटली ऐसी बयालीस किट्स डिज़ाइन की है, ओके, जिसमें हर चीज़ का प्रैक्टिकल होगा। जो यहाँ पे टॉपिक मैंने बताया है ये हर चीज़ के प्रैक्टिकल्स हो गए। अभी जैसे कि एग्जांपल देखो, यहाँ पे ट्रांसफार्मर्स और इंडक्टर्स का एक ये किट है, फिर ये देखो ये कैपेसिटर का किट है। फिर ये एनालॉग टू डिजिटल, हाँ ये एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्ट कैसे किया जाता है ये प्रैक्टिकली आप देख सकते हो। तो ऐसे ये रेक्टिफायर की किट है। तो वैसे हम लोग ने बहुत सारी किट्स हमारे हिसाब से डिज़ाइन की हुई है, प्रैक्टिकल के लिए बेस्ट है। तो ये कोर्स अगर आपको करना है तो खाली एक कॉल कीजिए, ऑनलाइन फॉर्म भरिए, आपका काम हो जाएगा। सोलह जनवरी से हम लोग एडमिशन चालू कर बैचेस चालू कर रहे हैं। एडमिशन इसकी पच्चीस दिसंबर से स्टार्ट हो रहे हैं। तो पच्चीस दिसंबर के बाद मुझे कॉल कीजिए या ऑनलाइन फॉर्म भर दीजिए, हम लोग आपको सामने से कॉल करेंगे। ओके, चलिए आज के टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है three phase step up transformer. मुझे काफ़ी सारे लोगों ने बताया कि सर थ्री फेज ट्रांसफार्मर के ऊपर कुछ बताइए वीडियो, उसकी डिटेल बताइए। तो आज मैं इसी टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाना चाहता हूँ। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए हम लोग ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल क्यों करते हैं, क्योंकि मान लो कि लो इनपुट को हाई आउटपुट में कन्वर्ट करके, हाई वोल्ट में कन्वर्ट करके आप हैवी ट्रांसमिशन यानी दूर तक उसको भेज सको, इसके लिए हम लोग ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करते हैं। मैंने आपको पिछली वीडियो में ट्रांसफार्मर की वीडियो में दिखाया था कि मान लो एक फैक्ट्री है पावर की, जहाँ पे पावर बनाया जाता है, लेकिन हम तो बहुत काफ़ी दूर रहते हैं पावर प्लांट से, तो इतनी दूर से जो अगर ट्रैवल करेगा वोल्टेज और करंट, तो पावर जो है कम नहीं हो जाएगा। कम ना हो इसके लिए उसको हैवी वोल्टेज के ज़रिए भेजा जाता है, चार सौ चालीस वोल्ट करके उसको भेजा जाता है। तो ये जो लो वोल्टेज को हैवी वोल्ट में कन्वर्ट करने का काम जो होता है वो power transformer के ज़रिए होता है। ये ट्रांसफार्मर है power transformer. ओके, तो ये step up power transformer है, बहुत ही बढ़िया काम करता है और हर जगह पे इसका इस्तेमाल होता ही है। ओके, अगर आपको नहीं मालूम रहेगा तो पिछला वीडियो ट्रांसफार्मर का देख लीजिए। यहाँ पे आपको जो साइड में आई मार्क दिखाई देगा वहाँ से भी आप जा सकते हैं, या वीडियो के एंड में मैं लिंक डाल दूँगा, उसके ज़रिए भी आप देख सकते हो। ओके, तो मैं आपको ट्रांसफार्मर के बारे में थोड़ा सा दिखा दूँ कि ट्रांसफार्मर के अंदर दो कॉइल्स रहती है, दो कॉइल्स रहती है जिसमें एक मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होता है ये दोनों कॉइल के बीच में, और ये ट्रांसफार्मर का कोर है जिसके ज़रिए आपको इनपुट अलग रहता है और आउटपुट अलग मिलता है। ये पूरी डिटेल्स मैंने ट्रांसफार्मर के अगले पिछले वीडियोस में आपको डाल दी है, आप देख सकते हैं। तो थ्री फेज ट्रांसफार्मर में होता कैसा है, जैसे यहाँ पे एक कॉइल का यानी एक ही कोर है जिसके अंदर एक प्राइमरी कॉइल है और एक सेकेंडरी कॉइल है, राइट। तो ये एक टोटल एक फेज़ हो गया। तो वैसे तीन अलग अलग मैं फेज़ ले लूँ तो उसको हम बोलते हैं थ्री फेज ट्रांसफार्मर। तीन अलग अलग मैंने ट्रांसफार्मर ले लिए, एक साथ में ज्वाइन कर लिया, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, थ्री फेज ट्रांसफार्मर। लेकिन इसमें थोड़ा सा अलग अलग रहता है थ्री फेज ट्रांसफार्मर के अंदर। थ्री फेज ट्रांसफार्मर के अंदर होता कैसा है, प्राइमरी और सेकेंडरी सिट कंसेंट्रिकली, यानी क्या कि जो प्राइमरी और सेकेंडरी का जो वाइंडिंग है ना, ये प्राइमरी है ये सेकेंडरी है। ओके, हम लोग ने नॉर्मल transformer तो ऐसे ही सीखा था, लेकिन थ्री फेज़ के अंदर थोड़ा अलग रहता है। इसको है ना प्राइमरी के अंदर सेकेंडरी को डाला जाता है। ये सेकेंडरी जो रहेगा वो बाहर की तरफ रहेगा, उसके अंदर प्राइमरी को बिठाया जाता है। कंसेंट्रिकली का मतलब है एक के अंदर एक। ओके, तो प्राइमरी है उसी जगह पे आपका सेकेंडरी भी कॉइल रहेगा। ये पहला फेज़ हो गया, वैसे ये सेकंड फेज़ और ये थर्ड फेज़। वैसे यहाँ पे पी वन पी टू यानी primary one, primary two, primary three, पर secondary one, secondary two, secondary three, इस तरह से उसको बिठाया जाता है। तो ये जो है एक एग्जाम्पल है कि किस तरह से आपको थ्री फेज transformer में एक्चुअली उसका कंस्ट्रक्शन कैसा रहता है यहाँ पे बताया गया है। ये देखो इस तरीके से रहता है, ये एक्चुअल डिज़ाइन है उसकी। ओके, transformer के अंदर जो रहता है ये प्राइमरी कॉइल है और ये सेकेंडरी कॉइल है। ओके, वैसे ही ये देखो ये सेकेंड फेज़ का प्राइमरी कॉइल और ये सेकेंडरी कॉइल, ये थर्ड फेज़ का प्राइमरी कॉइल, ये secondary coil. Okay, secondary coil जो रहता है वो बाहर की तरफ रहता है। ये जहाँ पे हैवी वोल्टेज का जो लाइन रहता है ना वो बाहर की तरफ रहता है, और जहाँ पे कम वोल्टेज की लाइन रहती है वो अंदर की तरफ रहता है, कोर के बाजू में। ये जो एल्यूमिनियम कोर रहता है उसके बाजू में यहाँ पे रहता है और लैमिनेटेड शीट के बाजू में रहता है बेसिकली, और उसके बाहर की तरफ जो रहता है वो रहता है सेकेंडरी कोर। ओके, तो ये इस तरीके से उसको डिज़ाइन किया रहता है। अंदर की तरफ जैसे कि मैंने बताया ये लो वोल्टेज वाइंडिंग रहता है और बाहर की तरफ जो रहता है उसको हम लोग बोलते हैं हैवी वोल्टेज वाइंडिंग। अभी ये हैवी वोल्टेज वाइंडिंग का भी वाइंडिंग करने का कुछ अलग तरीका रहता है, उसको हम लोग बोलते हैं डिस्क टाइप वाइंडिंग। जो हैवी वोल्टेज के जो वाइंडिंग है ना उसके अंदर जो वाइंडिंग किया रहता है ये डिस्क टाइप रहता है ना, इस तरह से उसका जो कोर रहता है उसके अंदर जो फॉइल रहता है वो इस तरह से डिस्क टाइप रहता है, और अंदर और बाहर, अभी जैसे कि यहाँ पे एक उसका बच गया तो एक जो बाहर का बचा है उसको अंदर की तरफ इस तरह से जोड़ा जाता है और बाहर से भी एक जॉइंट रहता है इसको। ये डिस्क अलग है, ये दूसरा डिस्क है, ये तीसरा डिस्क है, तो इस तरह से डिस्क को अंदर और बाहर से जोड़ा रहता है। ये इनर कोर बोलते हैं और ये आउटर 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 क्रॉसओवर बोलते हैं। Okay, inner crossover, outer crossover. इस तरह से जो बाहर का जो वाइंडिंग है हैवी वोल्टेज का वो इस तरह से आपको लगाया जाता है, डिस्क टाइप वाइंडिंग। जैसे कि यहाँ पे ये बाहर का जो मैं बात कर रहा हूँ इसको डिस्क टाइप वाइंडिंग में बताया गया है। ओके, और जो अंदर का जो कोर है ना उसका जो फिटिंग होता है उसको हम लोग लो वोल्टेज वाइंडिंग जो रहता है is connected in delta configuration. हालांकि मुझे काफ़ी लोगों ने पूछा है कि सर डेल्टा और स्टार के बारे में बताओ डिटेल में। इसमें मैं था थोड़ा सा एक मैंने लिमिटेड बताया है डेल्टा और इसके अंदर। तो डेल्टा के अंदर बेसिकली कैसे थ्री आउटपुट बाहर निकलता है। ओके, तो ये डेल्टा कनेक्शन में आपका यहाँ पे देखो मैं बता रहा हूँ, ये देखो ये अंदर का फॉइल की बात कर रहा हूँ, प्राइमरी कॉइल है, जो लो वोल्टेज की जो कॉइल है ना उसको डेल्टा कॉन्फ़िगरेशन में बताया। देखो ये एक इधर से इधर इसको जोड़ा है पहले नंबर से दूसरे नंबर पे, दूसरे नंबर से तीसरे नंबर से, और तीसरे नंबर वापस पहले नंबर से जोड़ा हुआ है। इसको हम लोग बोलते हैं डेल्टा कॉन्फ़िगरेशन। ओके, तो अंदर की जो कॉइल है, अंदर की जो कोर है, ये देखो ये अंदर का जो कोर है, ओके, ये अंदर का प्राइमरी वाइंडिंग, इसको हम लोग ने कैसे जोड़ा है, डेल्टा कनेक्शन से जोड़ा हुआ है इस तरीके से। और बाहर का जो हैवी वोल्टेज वाला वाइंडिंग है ना, उसको स्टार कॉन्फ़िगरेशन से जोड़ा हुआ है। स्टार कॉन्फ़िगरेशन से जोड़ने का फ़ायदा ऐसा है कि तीन आउटपुट तो निकलते ही है, प्लस एक न्यूट्रल भी अलग से निकाल देता है। देखो स्टार के अंदर ये बाहर का कोर है, ये अंदर का तो कोर तो डेल्टा से हम लोग ने ज्वाइन किया, तो बाहर का जो कोर है ना, ये देखो ये एक ये एक को दूसरे के साथ में जोड़ा है, ओके, तीसरा दूसरा जो दूसरा है वो तीसरे के साथ में जोड़ा हुआ है, राइट, ये इसको पहले के साथ में भी जोड़ा हुआ है और तीनों का न्यूट्रल एक साथ में जोड़ दिया है। समझ में आई बात? यानी यहाँ पे इनपुट है ना, मतलब सॉरी आउटपुट जो है वो एक, दो और तीन भी निकलेगा और साथ में ही न्यूट्रल का एक अलग से आउटपुट निकलेगा, यानी टोटली आपको इसके अंदर चार आउटपुट मिलेंगे। देखो एक यहाँ से एक जो एक फेज का, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है due to star configuration we can draw four output wires, four output wire, three phase power wire and one neutral wire, यानी एक, दो और तीन, ये तीन फेज के पावर वायर बाहर आ गए ये ज्वाइनिंग की वजह से, और ये जो है स्टार के अंदर ये न्यूट्रल एक साथ में सबका जोड़ दिया जाता है, इसलिए उसको स्टार बोला जाता है, स्टार वाइंडिंग। तो ये इस तरह से जोड़ा रहता है। तो ये है डेल्टा वाइंडिंग, delta कनेक्शन, और ये है स्टार कनेक्शन। इसके बारे में अलग से मैं वीडियो बनाने वाला हूँ स्टार और डेल्टा के ऊपर एकदम डिटेल में, लेकिन ये आप एक बेसिक्स मैंने आइडिया दिया है जो आप उसको समझने की कोशिश करो, ओके। और इसकी खासियत कैसी रहती है, ट्रांसफार्मर जो रहता है ना, इसमें ये जो आपको दिखाई देता है कि यहाँ पे अलग अलग कोर जो है, ये ट्रांसफार्मर का कोर बोलते हैं, ये कैसा रहता है, एक इंसुलेटेड मेटल शीट रहता है, ओके। ये लैमिनेटेड रहता है, यानी ये पतले पतले है ना, ऐसे शीट के टुकड़े रहता है जो इसको आपस में लैमिनेट किया जाता है, एक साथ में जोड़ा रहता है। इससे होता कैसा है कि जैसे ही इसमें ना हम लोग ट्रांसफार्मर जैसे ऑन करेंगे तो इसमें उसकी जो एडेड एनर्जी रहती है, हीट जो रहता है, उसको डिस्पोज होने में काफ़ी बढ़िया तरीके से मदद मिलती है। देखिए ये डायग्राम आपको दिखा है, all type of energy losses are disappear as heat. तो हीट से डिसअपेयर करने के लिए ये जो कोर है वो काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करता है, क्योंकि अलग अलग लैमिनेटेड शीट है और पतला पतला है, तो हीट जो है उसको आराम से डिसअपेयर कर सकता है, ये उसका फ़ायदा है। तो इसके लिए लैमिनेटेड कोर जो रहता है ना, उसके आजू बाजू में ऐसा पतला शीट रहता है, ओके। तो याद रखें कि मैं वापस बता दूं, इसके अंदर थ्री फेज ट्रांसफार्मर के अंदर फेज़ और प्राइमरी और सेकेंडरी तीन फेज़ रहते हैं। उसमें प्राइमरी और सेकेंडरी एक ही लाइन में ज्वाइन किया हुआ रहता है, जिसको कंसेंट्रिकली बोलते हैं, यानी एक के अंदर एक डाला जाता है, ये प्राइमरी है, ये सेकेंडरी है, इस तरह से लगाया जाता है। प्राइमरी जो रहता है जनरली लो वाइंडिंग रहता है, क्योंकि स्टेप अप के बारे में बता रहा हूँ, और जो सेकेंडरी है वो हाई वोल्टेज वाइंडिंग रहता है।
और जो सेकेंडरी वोल्टेज है उसको डिस्क टाइप वाइंडिंग में कनेक्ट किया रहता है। डिस्क की वजह से यानी ऐसे छोटे डिस्क बनाया रहता है और आपस में क्रॉस ओवर करके बनाया रहता है, इनर क्रॉस ओवर और आउटर क्रॉस ओवर करके ज्वाइन किया हुआ रहता है। जो डेल्टा कनेक्शन के ज़रिए अंदर की कॉइल को अटैच किया रहता है आपस में एक दूसरे के साथ में, यह है delta connection, A to B, B to C और सी टू ए, इस तरह से कनेक्शन किया रहता है। और स्टार के अंदर जो बना बाहर का जो वाइंडिंग है उसको स्टार कनेक्शन से कॉन्फ़िगर किया रहता है, A to B, B to C, C to A और सभी को एक साथ में एक न्यूट्रल कनेक्शन अलग से रहता है। इसलिए स्टार में टोटली चार आउटपुट बाहर निकलते हैं, तीन फेस का और एक न्यूट्रल का। ओके, और ये जो कोर रहता है ये हीट डिसिपेट करने में काफ़ी मददगार रहता है, इसलिए आपको एक एल्यूमिनियम कोर्स ऐसे बारीक थिन लेयर्स में काटे रहता है और लगाया रहता है। अभी ये जो transformer दिखाई देता है, ये transformer से करंट को बाहर निकालने के लिए यहाँ पे हाई वोल्टेज इंसुलेटेड बूस्टर्स लगाया रहता है। ये बूस्टर्स जो रहता है ये अभी जैसे कि मान लो मेन लाइन यहाँ से कनेक्ट होने वाली है और नीचे तो कोर है, अपना कॉइल है, तो ये कॉइल से जॉइंट होती है बूस्टर और बूस्टर के ज़रिए आउटपुट या इनपुट दिया जाता है। ये हैवी वोल्टेज बूस्टर रहता है ताकि कॉइल डायरेक्टली एक दूसरे के साथ में कनेक्ट ना हो जाए। बूस्टर के ज़रिए प्रॉपरली इंसुलेटेड बूस्टर रहता है तो जिसके ज़रिए प्रॉपरली आउटपुट बाहर निकले। ओके, यहाँ पे एक कंजर्वेटिव टैंक रहता है जिसके अंदर ऑयल रहता है। अभी ऑयल की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि transformer जब भी ये आ, हम लोग transformer ऑन करते हैं तो एकदम हैवी, इसमें हैवी वोल्टेज ड्रॉ होता है, हैवी वोल्टेज का काम होता है, इसमें हीट भी बहुत सारी चलती है। तो इसको बचाने के लिए इसको इसके अंदर टोटली ये जो टैंक है ना वो पूरा ऑयल से भरा हुआ रहता है। ओके, और ये आजू बाजू में विंग्स दिख रहे हैं, इसको हम लोग बोलते हैं रेडिएटर फिल्स बोलते हैं। ओके, यहाँ पे कैसा होता है, जैसे ही गर्म हुआ ऑयल तो ऑयल इसके अंदर जाएगा, यहाँ पे ऑयल ठंडा होगा, फिर वापस यहाँ से अंदर जाएगा, वापस यहाँ से जाएगा, गर्म हो, ये गर्म होगा क्योंकि वर्किंग जब भी करता है ऑयल गर्म होता है। और ये transformer को बचाने के लिए ऑयल डालना अंदर ज़रूरी रहता है। अगर ऑयल नहीं रहेगा ना तो क्या हो जाएगा मानो इसकी जो कोर रहती है ना, कॉइल जो रहती है वो फट जाएगी और ये ब्लास्ट हो जाएगा। तो इसको बचाने के लिए अंदर बहुत सारे लॉसेस से बचाता है। ऑफकोर्स ये इसमें टेक्निकली ऑयल डालने का बहुत बड़ा रीज़न है। तो इसके अंदर जो ऑयल रहता है वो बेसिकली इसमें कूलेंट का भी काम करता है और इसकी जो इन, अंदर की जो पार्ट्स है उसको बचाने का भी काम करता है। और कंजर्वेटिव टाइम्स यानी क्या क्या रहता है कि अभी ऑयल की एक्स्ट्रा ज़रूरत पड़े तो इसमें से ही वो ऑयल निकालेगा, इसमें खाली स्पेस भी रहता है, ऑयल भी रहता है। कभी कभी एक्स्ट्रा ठंडा ऑयल की ज़रूरत पड़ी तो यहाँ से ठंडा करके वो दे देता है। तो ये हिसाब से transformer बेसिकली काम करता है। तो I hope मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए। ये जो मेरा वीडियो था वो step up transformer, power transformer है ना, बहुत बड़ा transformer की बात हो रही थी। ये मैंने उसका कॉन्सेप्ट आपको बताने, उसका कंस्ट्रक्शन बताया, अंदर क्या रहता है, कैसे काम करता है, वो बताने की कोशिश की। I hope मेरे वीडियो आपको पसंद आए। कुछ भी डाउट है तो बिंदास आप मुझे कॉल कर सकते हैं, लेकिन कमेंट में लिखिए आपको क्या प्रॉब्लम है, तो मुझे आपको बताने में काफ़ी खुशी होगी कि क्या प्रॉब्लम है, उसका सॉल्यूशन बताने में काफ़ी खुशी होगी और वो कमेंट के ज़रिए शायद दूसरे किसी को भी मदद मिल जाए। ओके, thanks guys. बस मेरे वीडियोस को इसी तरह से देखिए, लाइक का कमेंट, लाइक का बटन दबाना भूलना मत और कमेंट देना भी भूलना मत। Okay, thanks for listening.